हलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे क्लैविक्स AS75 टैबलेट के बारे में इस टैबलेट के क्या फायदे होते हैं, क्या इसके नुकसान होते हैं, इसे किस परकार से लिया जाता है, कितने दिन इस टैबलेट का प्रियोग किया जाता है इन सभी बातों को आज हम इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को पूरा देखेगा लेकिन उससे पहले दबाईयों की जानकारी पाने के लिए अपना डॉक्टर राज को कीजिए सब्सक्राइब साथ में गंटी वाली निशान को दबाना ना मुलेगा दोस्तों क्लेविक्स एस पचत्तर आती है इंडास कंपनी की और इसका प्राइज उन सट्रवे हैं पंदरा गुलियों का इसका फॉर्मुला देखे तो इसमें होता है सॉल्ट जो है इसमें कलोपीड डोगरेल पचत्तर अमजी एस्प्रिन पचत्तर अमजी और इसका प्रियोग दोस्तों इसका मेन काम होता है खून को पतला करना और इसका प्रियोग दिल का दौरा एंजाइना दर्द नसो में खून के ठक्के नहीं जमने देती है यह टेबलेट यानि कि खून जो बहाव जो खून का बहाव होता है उसे ठीक प्रकार से चलने में मदद करती है और खून को जमने नहीं देती है और माइगरेन, सिरदर्द, जोडों का दर्द, बुखार, मस्तिक की नसो में खून जाम होना नसो में जो की है दर्द होना सिर के जो नसे होती है उनमें कई बार होता है कि खून जाम हो जाता है जिसकी वज़े से उन नसो में बहुत तेज दर्द होता है और बहुत सी प्रॉब्ल कीया जाता है और इसका इसका प्रियोग प्रकारटफ प्रकार से चलने में बदद से उसे रुपने नहीं देता है और इसके बहुत से काम होते दोस्तों डॉक्टर्स ही आपको इसका जब जरूत पड़ती है पेशन्ट को तभी इसको प्रस्काइब करते हैं और बिना प्रस्किप्शन के बिना डॉक्टर की सलहा के इस टैबलेट का प्रियोग नहीं करना है uh दोस्तों इसकी डोसकी बात करें तो इसे रोज एक टैबलेट रात में दी जाते जैसा कि किसी पेशन्ट को दे गई थी तो उसमें भी इन लिखा हूआ है मारकर से रात में एक टैबलेट दी जाती हैं और इसके साथ बहूंसी दमाइयें चलती हैं वह पेशल पी के उपर होता है दोस्तों बात कर लेते हैं इसके side effect कि इसके नुकसान क्या होते हैं इससे मतली आ सकती है उल्टी सिर्चकराना अपच पेट में कब्ज होना पेट में सूजन रखतसराव होना जैसी समस्या हो सकती है तो इसे आप अपने मज़िसे यूजिना करें